नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है दस नवंबर खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार में बिजली उपवोकताओं को मिली राहत बीटा एरपोर्ट के निर्मान का रास्ता हुआ साफ अधूरे इंद्रा आवास को पुर्ण करने के लिए अतिरिक पचास हजार रुपे देगी सरकार बिहार के मुंगेर की बेटी सिल्फ विजेता बैठेगी हौट सीट पर पाकिस्तान पहुचा फाइनल में आज होगा दूसरा सेमी फाइनल अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से IOCL ने 265 रिक्तियों के लिए भरती अधिसूचना जारी किया Indian Oil Corporation Limited ने विविन ट्रेड में ट्रेड अपरेंटिस के कुल मिला कर 265 रिक्तियों पर भरती के लिए अधिसूचना जारी किया है इन पदों के लिए अगर सैचनिक योगिता की बात की जाए तो आवेदा को संबने ट्रेड के अनुसार 10 प्लस 2 या 50 प्रतीसत माक्स पास के साथ ग्रैजुएशन पास होना चाहिए एक्चोक और योगियों मिद्वार इस वैकेंसी नोटिस से जुरेवे समस्त जरूरी जानकारी और आवेदान करने के लिए इस वीडियो के इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए वेव लिंक पर जरूर क्लिक करें आवेदन की तारीक 12 नवंबर 2022 तक है विस्त्रिज जानकारी के लिए आप ओफिसियल वेबसाइट www.iocl.com पर जाकर करके चेट कर सकते हैं बिहार में बिजली उपवोक्ताओं को मिली राहत बिजली कमपनी ने बिहार में बिजली उपवोक्ताओं को राहत दी है जिसके तहट अब उपवोक्ताओं को ऑनलाइन सिकायत दर्ज कराने की सुविधा दे दी गई है वही अगर इस दोरान किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो उपवोक्ता होल्डिंग कमपनी के ग्रिवांस रीटसल रे पोर्टल पर जाकर सिकायत दर्ज करा सकते हैं सिकायत दर्ज कराते समय उपवोक्ताओं को अपनी समस्या का संचित विवरन देना होगा और खुद से जुरी कुछ जानकारी देनी होगी जिसके बाद मोबाइल नमबर या इमेल आईडी पर सिकायत नमबर उपलब्ध हो जाएगा बिहार समय तीन राज्यों के वोटर्स के लिए नया सौफवेर लॉंच भारत नर्वाचन आयोग ने बिहार सहित देश के तीन राज्यों उत्राखंड असम और गोवा में नया सौफवेर लॉंच किया गया है इस नई विवस्था को बिहार उत्राखंड और असम में बीते दिन बुद्वार यानी की 9 दिसंबर से सुरुवात की गई है जिसके बाद अब मद्दाता सूची में आनलाइन नाम चोड़ना या सुधार करना काफी आसान हो जाएगा भारत नर्वाचन आयोग के द्वारा करीब 4 साल के बाद अपने सॉफवेर में बदलाव कर ERO NET का 2.0 सुने वर्जन लॉंच किया गया है वही सॉफवेर के आने से आम लोगों के लिए ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों विकल्प होंगे जिसमें ऑनलाइन के लिए 3 माध्यम है जिनमें वोटर पोर्टल, NVSP और वोटर हल्पलाइन एप शामिल है बिहार की भागलपुर जिले में जैसे ही गंगा के जल में सितलता आई वैसे ही डॉल्फिन की संख्या में भी बरहोतरी देखने को मिली है बताते की 2012 के बाद 2022 में गंगा में डॉल्फिन की संख्या में बरहोतरी देखी गई है बताते चले के पिछले वर्ष गंगा में जहां डॉल्फिन की संख्या 188 थी जो अब बढ़कर 208 हो गई है वनविवाक के वनचे किसा पदा दिकाडी के दोरह बताया गया है कि लगाता 20 वर्षों से वाइललाइफ कंजर्वेशन ट्रस्ट के दोरह किया जा रहा था केंद्रिय वित्मंत्राले की समीती के पास एक वर्ष से विचाराधीन बीटा में सिविल एंक्लेव के निर्मान से जुरे प्रस्ताव का रास्ता साफ हो गया है और अब जल्दी इसके लिए 900 करोड रुपे तक का टेंडर जारी किया जा सकता है इससे 3 साल पहले यह अनुदान राशी 800 करोड रुपे के आस पास थी लेकिन अब निर्मान कारे में 3 साल की देरी होने पर अनुदान राशी को बढ़ा कर 900 करोड रुपे कर दिया गया है बताते चले किस इंक्लेव के निर्मान के लिए 108 एकर की जमीन एयरपोर्ट अथरॉर्टी को दी गई है जिसके बाद इस जमीन पर 4 दिवारी के निर्मान के लिए अथरॉर्टी बिहार स्टेट बिल्दिंग कंस्ट्रॉक्शन कंपनी लिमिटेड को दी गई है तेश्वी के जन दिन पर सीम नितीस ने गले लगाया भतीजे ने पैडचू कर लिया असरवात बिहार में महागडबंधन की सरकार बनने के बाद या पहला मौका था जब तेश्वी यादव ने बीते दिन अपना जन दिन मनाया तेश्वी यादव ने मुख्यमंतर नितीस तेश्वी यादव ने नियुक्ती पत्र का वितरन किया है इस दिन बिहार पंचाईती राजबिभा के प्रखंट हैत राजपता दिकाडी और सायंस and टेकनोलोजी बिवा के सहायक प्राध्यापक को नियुक्ती पत्र बाटा गया था इस दारान नितीसकुमार गले लग कर तेश्रीयादव को जन्दिन की बधाई दी तो वहीं तेश्रीयादव ने पैच्छू कर उनका असरवाद लिया पटना यूनिवर्सिटी छात्रसंग चुनाओं में आज साम तक फाइनल हो जाएंगे कैंडिडेट्स के नाम पटना यूनिवर्सिटी में होने वाले छात्रसंग चुनाओं को लेकर कैंडिडेट्स के नाम आश्राम तक फाइनल कर दिये जाएंगे वहीं दूसरी ओर सभी छात्रसंग अठन प्रचार प्रशार में लगे हुए हैं किस्वर कॉलेज के छात्रसंग चुनाओं में कुल 24,395 वोटर होंगे जिनमें सबसे जादा मदाता पटना विमन्स कॉलेज से आती है जहां मदाताओं की संख्या 5,355 है दूसरे नमबर पर 3,488 मदाताओं के साथ मगन महिला कॉलेज को रखा गया है किन कॉलेज में कितने बूत बनाए जाएंगे जिसमें पटना विमन्स कॉलेज में 7 बूत, मगन महिला कॉलेज में 8, कॉलेज ओफ आर्स एंड क्राफ्ट में 1, विमन्स ट्रेनिंग कॉलेज में 1, पटना विमन्स कॉलेज में 5, पटना ट्रेनिंग कॉलेज में 1, पटना ल बिहार में 4 जोड़ी ट्रेने 14 नवंबर तक रद रेल्वे की दौरा बिहार से चलने वाली कुछ ट्रेनों को रद कर दिया गया है तो वहीं कुछ के रूट में बदलाव कर दिया गया है जिन ट्रेनों को रद किया गया है उनमें 1861 4 और 1863 दो चोपन राची एक्सप्रेस 1863 18631 राची चोपन एक्सप्रेस 133 एक सुन्य प्रयाग राज चोपन एक्सप्रेस और सुन्य तीन चार चार चोपन गोमो इस्पेशल ट्रेने सामिल है। बांका में सराब की बड़ी खेब बड़ाबत बिहार के बांका जिले में सराब तसकरों ने तसकरी के लिए नया तरीका का हिजात कर लिया है यहां के तसकर गारी में तहकाना बना कर सराब की तशकरी करते हैं दरसल जिले की नवादा पुलिस के दौरा वहां चेकिंग के दौरान गारी से 237 सराब की बोतल बड़ामत किये गए हैं इसके साथ उन्होंने एक सराब तसकर की गिरफतारी भी की गई है मिली जानकारी के अनुसार तसकर का नाम विकास बताया जा रहा है जो जारकन से सराब लेकर नवगचिया जा रहा है था बता दे कि इस तरह सराब तसकरी का मामला पहली बार सामने आया है बिहार राजेश्व विभाग ने जारी की रैंकिंग बिहार सरकार के राजेश्व एवं भूमी सुधार विभाग ने रैंकिंग जारी की है जिसमें सबसे पहले अस्थान पर बांका को रखा गया है वहीं इस बैठक के दोरान प्रमंडली आयुक्त दया निधान पांडे ने अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिये हैं जिन में समय सीमा के भीतर जमाबंदी लगान रशीद मापी आदी के मामलों का निस्पादन करने को कहा गया है इसके साथ ही दया निधान पांडे ने बांका में स्थित कस्तुर्वा आवासिय विद्याली की भी समिछा की बिहार में इस दिन से बढ़ने वाली एठंड हो जाय सावधान बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है बदलते हालात के बीच में इन दिनों मौसम में लगातार बदलाओ देखने को मिल रहा है ऐसे में आई-मडी पटना के मौसम विज्यानी आसीस कुमार ने बताया कि 13 नमबर से पारा अचानक नीचे आएगा बिहार में पिछले साल की तुलना में इस साल अधिक ठंड पढ़ने की पूरी संभावना है डॉक्टर राजिन फुरशाद केंद्रिय कृषिव विश्य विद्याले के वरिष्ट मौसम विज्यारी डॉक्टर एस सत्तार की माने तो उन्होंने बताया है कि बिहार में इन द तुलना में इस साल में अधिक गोड़ा रहने की बात कही गई है ऐसे में लोगों को अभी से सतर्क रहने को कहा जा रहा है पटना से कॉलकता और दिल्ली के 20-350 की स्पीड से दोरेगी ट्रेन जिन में पटना, बकसर और गया शामिल हैं। इंदरावास योजना के तहट जिनके आवास नहीं बने थे वे अब बहुत ही जल्द पूरे होंगे। साथ ही यह भी कहा गया है कि योजनाव में पारदर्शिता और काम में धिलाई करने वाले अधिकारियों के खिलाफ कारवाई करने का नरदेश चारी कर दिया गया है। आपको बता दे कि वीतिये साल 2016-17 से लेकर 2020-21 तक में कुल 1,96,333 आवास जबकि 2021-22 में आवास प्लस के तहट 3,45,510 आवास अभी भी अधूरे हैं। जब चार्ट खाने के लिए मचल उठा अक्छडा का दिल। भोजपूरी की ग्लैमरिस गर्ल अक्छडा सिंग ने शोशल मीडिया पर अपनी एक तश्वीर सेयर की है जो खूब वाइरल हो रही है। उस तस्वीर में वो पानी पूरी के ठेली के पास नज़र आ रही है। मिली जानकारी के अनुसार या बास सामने आई है कि यह तस्वीर जारकन के राची सहर के हिनू चौक के पास की है जहांवे अपनी मन पसंदीता चार्ट का मज़ा लेती नज़र आ रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जब अक्छडा डाल्ट गंज में आयोजे त एक सो से लौट रही थी तब उन्होंने इस चार्ट का मज़ा लिया था बताते चले कि जैसे ही अक्छडा की अपोस्ट वाइरल हुई तो उनके चाहने बालों ने दल्चस्ट कमेंट करने शुरू कर दिये वहीं आजकल अक्छडा अपने फिल्मों और वीडियो को लेकर का अपसे जादा काम हुआ है ऐसे में बिहार में एक और फोरलिन परियोजना बिहार की जनता को मिलने वाला है इस फोरलिन की सुरुवात हो जाने के बाद से पटना से भोजपूर और बकसर जाना बहुत ही आसान हो जाएगा बता दे कि इस फोरलिन को उदगाटन 14 नवंबर क केंद्रीय मंत्री नितन गड़करी के दोरा किया जाएगा बता दे कि इस फोरलिन की कुल लंबाई 92 किलो मीटर की है जिसे करी 1500 करोड की लागत से बनाया गया है इस फोरलिन की सुरुवात हो जाने के बाद यह पश्चिम पिहार की सबसे लंबी फोरलिन सरक बन जाएगी सा सोनपूर मेला में लेटिस्ट हतियारों की लगेगी प्रदर्शनी इस वर्ष लगे विश्व प्रसित सोनपूर मेले में एक स्टॉल लगाया गया है जहां लोगों को ATS और STF के बारे में बताया जाएगा बता दे कि इस स्टॉल की सुरुवात 11 नमंबर से की जाएगी इस करते हैं इन सब के अलावा ATS के स्टॉल पर आने वाले व्यक्ति को डॉक्योमेंटरी वीडियो भी दिखाया जाएगा जिसे विशेश तोर से बनाया गया है इस वीडियो में हाथों में एक के 47 लिए हुए स्वाथ दास्ता के जवान को भी दिखाया जाएगा बिहार के मुंगेर की बेटी सिल्प विजेता बैठे की होट सीपर बिहार के मुंगेर जिले की बेटी सिल्प विजेता कौन बनेगा करोर पती में अमिताब बच्चन के सामने होट सीपर 21 एवं 22 नवंबर को आने वाले सू में विराजमान होगी इससे मुंगेर के लोगों प्लस टू उच्छ विद्याले जिसके बाद उन्होंने अपनी ग्राजुएशन के सिक्चा हरी सिंग महाविद्याले हवेली खड़कपुर से पूरी की है। कभी भी किया जा सकता है वहीं अब तक 8 जिलो में काम जारी कर दिया गया है जबकि 10 जिले ऐसे हैं जहां ट्रैक के निर्मान के लिए टेंडर जारी किया जाएगा आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जिन जिलो में ट्रैक का निर्मान कारे जारी है उनमें सीता मरी, कटिहार दर्भंगा भोजपूर मुझपरपूर किशन गंज नालंदा और मदूबनी जिला सामिल है वहीं वैसे जिले जहां फिलहाल टेंडर जाड़ी नहीं किया गया है और जल्दी जाड़ी करने की उम्मीद है उनमें साडन बितिया समस्तिपूर रोतास सिवहर जहानाबाद जमु कोई लखी सराय गया वह मुंगे जिला को शामिल किया गया है इसके साथ ही वैशाली एक मात्र वैसा जिला है जहां ट्रैक के निर्मान के लिए जमीन नहीं मिल सकी है पुर्व कानून मंत्री कार्थिक मास्टर को मिली जमानत बीते दिन बुदवार को नितीज कुमार के पुर्व कानून मंत्री कार्थिक मास्टर को अपरन से जुरे हुए एक मामले में हाई कोट में बड़ी राहत देते वे उनके जमानत पर मुहर लगा दी गई है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि कार्ति सिंग से जुड़ा यह मामला वर्ष 2014 का है जब बीटा में राजीव रंजन उर्फ राजुस सिंग का अपरन कर लिया गया था जिसके बाद इस मामले को लेकर बीटा थाना में F.I.R. दर्ज कराई गई थी आपकी जानकारी के लिए बता दे कि वर्ष 2017 में कार्तिक सिंग ने पटना हाई कोट में अगरिम याचिका की अरजी लगाई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि इस घटना से उनका कोई संबंध नहीं है वे उस दिन यहां मौजूद नहीं थे वहीं बीते दिन बुदिवार को सुनवाई में कार्ति सिंग उर्फ मास्टर की याचिका को स्विकार्ते विन्यादी सुनील कुमार परमार ने उन्हें अगरिम जमानत दे दी गुजरात में हुआ विधान सभाव चुनाओ का ऐलान यानि की बीटीपी के साथ गड़ बंधन कर सकती है। हाला कि इस खबर में कितनी सच्चाई है, इसकी कोई जानकारी जदियों के द्वारा नहीं दी गई है। बताते चले कि इस चनाव का परिणाव 8 दिसंबर को जारी किया जाएगा। वहीं इस पर गुजरात में नए जुड़ने वाले वोटरों की संख्या 3,24,422 है। तेश्वी ने बीजेपी से मांगा अपना बर्थडे गिफ्ट। बीते दिन बिहार के मुख्यमंति तेश्वी यादव का 33 जन दिन था ऐसे में उन्होंने बीजेपी से अपना बर्थडे गिफ्ट मांग लिया है। बता दे कि जब उनसे न्युक्ति पत्र वितरन कारिक्रम में मीटिया के दौरा या सवाल पूछा गया कि वे अपने बर्थडे के मौके पर बीजेपी से क्या मांग सकते हैं। इस पर उन्होंने जवाब देते वे कहा कि अगर उन्हें मांगना हो तो वो बिहार को विसेश राज्य की दरजा देने की मांग करेंगे। विजेए सिना का तेश्वी पर तंच नेता प्रतिपक्ष विजेए सिना सनातन सांस्क्रितिक समागम में भागले ने बिहार के बकसर पहुंचे जहां उन्होंने सवाल का जवाब देते वे तेश्वी यादव और बिहार सरकार पर जमकर निशाना साधा उन्होंने कहा कि व पाल गंज की तरह आउकाद दिख चाएगी आज के समय में बिहार में अप्राधी बेलगाम होकर हत्या अपरन लूट की गटनाओं को दिन दहारे अंजाम दे रहे हैं और बिहार सरकार कुछ नहीं कर रही है राज़त ने जिससे प्रत्यासी बनाया का वकुद सबसे बड़ा स संबोधित करते वे कहा कि स्कूल में खिचरी बट रही है तो वहीं कॉलेज में डिगरी लेकर अगर पढ़ाई की बात की जाया तो यह कहीं नहीं हो रही है और सभी बस बयान बाजी करते नजर आ रहे हैं उन्होंने कहा कि मैंने सियात्रा के दौरा जितने भी स्कूल देख भी बिहार में सिक्षा के सिती इतनी दैनी है कैसे बनी हुई है इसके अरावा यहां ब्रस्चाचार भी काफी बढ़ गया है जिस वज़ा से लोग द्रस्ट हो गया है पाकस्तान पहुंचा फाइनल में आज होगा दूसरा सेमी फाइनल आज टी 20 वर्ल कप 2022 का दूसरा सेमी फाइनल मुकाबला खेला जाएगा एडिलेट में रोईस सर्मा की टीम इंडिया का सामना संतुरित इंग्लैंड से होगा यह मुकाबला जीत कर दोनों में से एक टीम फाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी भारतिया टीम सूपर बारा में खेले गए पांच में से चार मुकाबले जीत कर यहां तक पहुँची दूसी तरफ इंग्लैंड ने नेट रन रेट के आधार पर क्वालिफाई किया है। कर दो सुने से बॉर्डर गावसक ट्रोफी जीती भारतिया राश्ट्री कॉंग्रेस के संस्थापकों में से एक और पार्टी के समाने तेता सुरेंद्रनात बनर जी का जन्म 1848 में हुआ। बीस में हुआ। आज होने वाले T20 वर्ल्ड कप सेमी फाइनल मुकाबले में भारत और इंग्लैंड में से किसका पल राप भाड़ी है। आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहार न्यूस।